नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 16 दिसंबर, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। गन्ना के तीनों वैरायटी की कीमत में होगी बढ़ोतरी। बिहार बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा में सिर्फ एडमिट कार्ड से नहीं होगी एंट्री। राज्य में पहले पैराग्लाइडिंग की रविवार से यहां हो रही शुरुआत। कड़क सिंह में इंटीमेट सीन करने पर बोले Pankaj Tripathi. दीप्ति शर्मा ऐसा करने वाली बनी दूसरी भारतीय प्लेयर। अब चले बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। United India Insurance Company में 300 पदों पर निकली भर्ती। United India Insurance Company Limited के द्वारा असिस्टेंट के कुल 300 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक वेबसाइट uiic.co.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की शुरुआत आज यानी कि 16 दिसंबर 2023 से हो रही है। वहीं इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 6 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या किसी अन्य उच्च शिक्षा संस्थान से किसी भी विषय में स्नातक पास होना अनिवार्य है और साथ ही उम्मीदवार की आयु 21 वर्ष से कम तथा 30 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख ले। Bihar में 200 से अधिक पुलिसकर्मियों को जल्द मिलेगी DSP की कुर्सी। पुलिस मुख्यालय के एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा बताया गया कि राज्य सरकार के द्वारा एक नया आदेश जारी किया गया है, जिसके तहत वेतनमान के साथ उच्चतर प्रभाव देना होगा। ऐसे में अब बहुत जल्दी Bihar में 200 से अधिक इंस्पेक्टर रैंक के पुलिस पदाधिकारियों को पुलिस अधीक्षक यानी कि DSP की कुर्सी मिलने वाली है। बता दें कि उच्चतर प्रभाव DSP के वेतनमान के साथ मिलेगा। वहीं इसके अलावा बड़ी संख्या में दारोगा को इंस्पेक्टर और सहायक अवर निरीक्षक को दारोगा के पद पर वेतनमान के साथ उच्चतर प्रभाव दिया जाएगा। मालूम हो कि फिलहाल यह काम अंतिम चरण में है, जो कि अगले सप्ताह तक पूरी होने की संभावना है। एडीजी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इसके लिए स्क्रीनिंग कमेटी बनाई गई है, जिनके द्वारा निर्धारित मापदंडों पर प्रोन्नति के दावेदार पुलिसकर्मियों का मूल्यांकन किया जा रहा है। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे तेजेंद्र खन्ना के बारे में। तेजेंद्र खन्ना का जन्म आज ही के दिन 1938 में हुआ था। वह 1961 बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिकारी थे। उन्होंने पंजाब में विभिन्न प्रशासनिक पदों पर कार्य किया। वह उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे के दौरान पंजाब के मुख्य सचिव थे और उन्होंने मुख्य चुनाव अधिकारी के रूप में पंजाब में उन्नीस सौ बानवे फरवरी के चुनावों का संचालन किया, जिससे राष्ट्रपति शासन की लंबी अवधि के बाद राज्य में एक निर्वाचित सरकार वापस आ गई। वह भारत सरकार में भी महत्वपूर्ण पदों पर रहे। उन्होंने वाणिज्यिक परामर्शदाता, भारतीय उच्चायोग, यूके मुख्य नियंत्रक आयात और निर्यात, भारत सरकार के सचिव, खाद्य मंत्रालय और भारत सरकार के वाणिज्य सचिव के रूप में कार्य किया। वह दो बार दिल्ली के उपराज्यपाल रह चुके हैं। जनवरी उन्नीस से अप्रैल उन्नीस और फिर अप्रैल 2007 से जुलाई 2013 तक 31 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को उनकी सेवानिवृत्ति के तुरंत बाद उन्हें राष्ट्रीय राजधानी का सोलहवां उपराज्यपाल और प्रशासक नियुक्त किया गया और उन्होंने अप्रैल उन्नीस तक इस पद पर कार्य किया। उन्होंने फिर से 9 अप्रैल 2007 से 8 जुलाई 2013 तक दिल्ली के 19वें उपराज्यपाल के रूप में कार्य किया। Tripurari Sharan होंगे Bihar के छठे मुख्य सूचना आयुक्त। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा संसदीय कार्य मंत्री विजय कुमार चौधरी और विपक्ष के नेता विजय कुमार सिन्हा के साथ हुई बैठक में यह फैसला लिया गया कि Bihar के छठे मुख्य सूचना आयुक्त Bihar के पूर्व मुख्य सचिव Tripurari Sharan होंगे। बता दें कि Tripurari Sharan आयोग के मुख्य सूचना आयुक्त बनने वाले पांचवें रिटायर्ड आईएएस होंगे। वहीं फिलहाल ये Bihar के सूचना आयोग में आयुक्त है। मालूम हो कि Tripurari Sharan उन्नीस सौ पचासी बैच के आईएएस अधिकारी है, जो Bihar के muzaffarpur के रहने वाले हैं। वह भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान पुणे के निदेशक भी रहे हैं। इसके अलावा वह दूरदर्शन के महानिदेशक भी रह चुके हैं। मालूम हो कि Tripurari Sharan से पहले जिन चार आईएएस अधिकारी को मुख्य सूचना आयुक्त बनाया गया था, उसमें अशोक कुमार चौधरी, आर जे एम पिल्लई, अशोक कुमार सिन्हा और एन के सिन्हा के नाम शामिल है। वहीं सबसे पहले मुख्य सूचना आयुक्त न्यायमूर्ति शशांक थे, जो वर्ष 2006 में मुख्य सूचना आयुक्त बने थे। गन्ना के तीनों वैरायटी की कीमत में होगी बढ़ोतरी। राज्य के गन्ना किसानों के लिए खुशखबरी है। बता दें कि दो वर्षों के बाद सरकार के द्वारा मिल मालिकों को कह दिया गया है कि चालू पिड़ाई सत्र 2023-24 में किसानों को गन्ना के लिए अधिक भुगतान किया जाए। बता दें कि Bihar सरकार के गन्ना उद्योग मंत्री के द्वारा अपने अधिकारियों से स्पष्ट कर दिया गया है कि वो जल्द से जल्द इसी महीने बैठक करके नए मूल्य पर चीनी के दाम को तय करे। मालूम हो कि वर्तमान में मिल मालिकों के द्वारा किसानों को उत्तम कोटि के गन्ना के लिए तीन सौ पैंतीस रुपए प्रति क्विंटल भुगतान किया जाता है, तो वहीं सामान्य कोटि के लिए तीन सौ पंद्रह रुपए और निम्न कोटि के लिए दो सौ पचासी रुपए प्रति क्विंटल भुगतान किया जाता है। ऐसे में अब गन्ना के तीनों वैरायटी की कीमत में बढ़ोतरी होने से किसानों को काफी राहत मिलेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्तमान में पूरे राज्य भर में कुल नौ चीनी मिल है, जो कि बघा, हरिनगर, नरकटियागंज, मंझौलिया, गोपालगंज, सिधवलिया, हसनपुर, लौरिया और सुगौली में है। Bihar बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा में सिर्फ एडमिट कार्ड से नहीं होगी एंट्री। Bihar बोर्ड की ओर से मैट्रिक और इंटर की परीक्षा की डेट शीट जारी कर दी गई है। ऐसे में परीक्षा कदाचार मुक्त कराया जा सके, इसके लिए बोर्ड की ओर से नई पहल की जा रही है। बता दें कि अब परीक्षार्थी सिर्फ एडमिट कार्ड लेकर परीक्षा में शामिल नहीं हो सकते। अब उन्हें परीक्षा में शामिल होने के लिए एडमिट कार्ड के साथ साथ आधार कार्ड या फोटो युक्त परिचय पत्र भी दिखाना होगा। बता दें कि इसमें स्कूल आईडी भी चलेगा। वहीं मालूम हो कि परीक्षा को कदाचार मुक्त करवाने के लिए इस बार से उत्तर पुस्तिका पर भी परीक्षार्थी का फोटो प्रिंट किया जाएगा। इसके अलावा उपस्थिति पत्रक पर भी परीक्षार्थी की तस्वीर रहेगी। इन सब के अलावा परीक्षार्थियों को अपनी सीट खोजने में किसी प्रकार की परेशानी न हो, इसके लिए हर बेंच पर रोल नंबर और रोल कोड लिखा हुआ रहेगा।
Bihar के सरकारी बसों में भी अब ऑनलाइन कीजिए पेमेंट। Bihar सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा यात्रियों की सुविधा को देखते हुए Bihar में चलाई जा रही नगर बस सेवा में सफर करने वाले यात्रियों को एप्लीकेशन और कार्ड के माध्यम से कैशलेस टिकट की सुविधा बहाल की गई है। बता दें कि यात्री चलो ऐप डाउनलोड करके बस की लोकेशन को ट्रैक कर सकते हैं और साथ ही इस ऐप की मदद से अपने डेबिट और क्रेडिट कार्ड से रिचार्ज करके बस का सफर भी कर रहे हैं। वहीं अब विभाग की ओर से यह निर्णय लिया गया है कि अब सभी बसों में स्कैन एंड पे की सुविधा को बढ़ावा दिया जाएगा। मालूम हो कि इसकी शुरुआत Bihar की राजधानी patna में चलने वाली कुछ बसों में हो गई है, लेकिन अब बहुत जल्द ही इसे राज्य भर के बसों में शुरू करने का निर्देश दिया गया है। बता दें कि क्यूआर कोड से ट्रांजैक्शन देने के लिए बसों का सीट नंबर होगा और सभी सीटों के ऊपर स्कैन करने की सुविधा देने की व्यवस्था रहेगी। इसको लेकर विभागीय स्तर पर जल्द ही सरकार व निजी बसों को दिशा निर्देश दिया जाएगा। राज्य में पहले पैराग्लाइडिंग की रविवार से यहां हो रही शुरुआत। अगर आप भी पैराग्लाइडिंग करने की चाह रखते हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है। बता दें कि पहली बार Bihar में भी पैराग्लाइडिंग की शुरुआत हो रही है। मालूम हो कि यह पैराग्लाइडिंग Bihar की राजधानी patna के मरीन ड्राइव पर रविवार यानी कि 17 दिसंबर 2023 से शुरू होने वाला है। ऐसे में अब यहाँ के लोगों को पैराग्लाइडिंग करने के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वहीं इस बारे में पैराग्लाइडिंग की शुरुआत करने वाले रवि सिंह के द्वारा ईटीवी से हुए साक्षात्कार में जानकारी देते हुए बताया गया कि इसका समय सुबह दस बजे से शाम तक रहेगा, लेकिन मौसम को ध्यान में रखते हुए शाम होते ही इसे बंद भी कर दिया जाएगा। वहीं पैराग्लाइडिंग के लिए प्रति व्यक्ति पच्चीस सौ रुपए निर्धारित किए गए हैं, जिसके अंतर्गत 400 फीट की ऊंचाई और 2 किलोमीटर के दायरे में 10 मिनट तक आकाश भ्रमण करवाया जाएगा और इसमें तीन राउंड होंगे। उन्होंने कहा कि इसकी शुरुआत एयरपोर्ट अथॉरिटी और जिला प्रशासन से परमिशन लेने के बाद ही की गई है। अगर रात की है ट्रेन तो जाने ये नियम। ट्रेन में सफर करने के दौरान हमें कई तरह के नियमों का पालन करना होता है, लेकिन कई नियम ऐसे भी होते हैं जो हमें मालूम ही नहीं होते। बता दें कि अगर आपकी ट्रेन रात को है तो आपको कुछ नियम जानने बहुत जरूरी हैं। बता दें कि रात में ट्रेन में सफर करने के दौरान रात 10 बजे के बाद टीटीई आपको टिकट चेक करने या आईडी देखने के लिए नहीं जगा सकते, लेकिन अगर आपकी ट्रेन 10 बजे ही है तो उस दौरान ये नियम लागू नहीं होता। टीटीई ऐसी स्थिति में रात 10 बजे के बाद भी टिकट देख सकते हैं। इसके साथ ही किसी विशेष परिस्थिति में भी टीटीई रात 10 बजे के बाद ट्रेन की टिकट या आईडी चेक कर सकते हैं। वहीं इसके अलावा ट्रेन में मिडिल बर्थ वाला यात्री रात 10 बजे से पहले और सुबह 10 बजे के बाद मिडिल बर्थ को खोल नहीं सकता। कई जोन की ट्रेन में रात 11 बजे के बाद बिजली की सप्लाई बंद कर दी जाती है। ऐसे में आप 11 बजे के बाद चार्जिंग नहीं कर सकते। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे सूर्य मंदिर कंदाहा के बारे में।
सूर्य मंदिर कंदाहा एक महत्वपूर्ण धार्मिक और ऐतिहासिक स्थान है, जिसे भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा औरंगाबाद जिले के देव में स्थित सूर्य मंदिर की तरह विधिवत मान्यता दी गई है। यह मंदिर तारा स्थान महिषी के रास्ते में गोड़ाहो घाट चौक से लगभग तीन किलोमीटर उत्तर में सहरसा जिले में स्थित है। सूर्य मंदिर कंदाहा में सात घोड़ों वाले रथ पर सवार सूर्य भगवान की भव्य मूर्ति को एक ही ग्रेनाइट स्लैब पर नक्काशी कर उभारा गया है। मंदिर के गर्भगृह द्वार पर शिलालेख है, जो इतिहासकारों द्वारा पुष्टि किया गया है कि यह सूर्य मंदिर कर्नाटक वंश के राजा नरसिंह देव की अवधि के दौरान बनाया गया था, जिन्होंने चौदहवीं शताब्दी में मिथिला पर शासन किया था। ऐसा कहा जाता है कि काला पहाड़ नामक एक क्रूर मुगल सम्राट ने मंदिर को क्षतिग्रस्त कर दिया था, जिसे बाद में प्रसिद्ध संत कवि लक्ष्मीनाथ गोसाई द्वारा पुनर्निर्मित किया गया। सूर्य मंदिर कंदाहा असीम आस्था का प्रतीक है, जो हिंदू समुदाय को लोगों के लिए खास महत्व रखता है। अचानक के के पाठक पहुंचे स्कूल, शिक्षकों में मचा हड़कंप। बीते दिन Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक अचानक से vaishali के लालगंज के राजकीय मध्य विद्यालय घटारो में पहुंच गए, जिससे कि के के पाठक को सामने देख शिक्षकों के बीच हड़कंप का माहौल बन गया। बता दें कि इस दौरान के के पाठक के द्वारा विद्यालय का औचक निरीक्षण करते हुए शिक्षकों और साथ ही छात्र छात्राओं को कई दिशा निर्देश दिए गए। इस दौरान उन्होंने पूरे स्कूल का निरीक्षण किया और क्लास में घूम घूम कर छात्रों से बात की और पढ़ाई के बारे में जानकारी ली। उन्होंने बच्चों से कहा कि अगर उन्हें कहीं पढ़ना है तब भी साढ़े तीन बजे तक उन्हें स्कूल में ही रहना पड़ेगा। इसके साथ उन्होंने शिक्षकों और बच्चों को स्कूल सौ समय पर पहुंचने की हिदायत दी। उन्होंने शिक्षकों को निर्देश देते हुए कहा कि बच्चों की उपस्थिति शत प्रतिशत अनिवार्य हो और कमजोर बच्चों को मिशन दक्ष के तहत अतिरिक्त समय पढ़ाएं। Bihar पुलिस को मिलेगा तीन लाख तक का ब्याज रहित लोन। एडीजी मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि Bihar सरकार और पुलिस मुख्यालय के द्वारा कर्मियों की सहायता के लिए अनुदान की राशि बढ़ा दी गई है। बता दें कि पहले औसतन जहां 50 से 80 लाख रुपए तक का औसतन अनुदान था, वहीं उसे बढ़ाकर अब इसे 2 करोड़ से अधिक कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि DSP और एसपी को भी 25 लाख रुपए के लाभ से जोड़ा जा रहा है। शहीद होने पर पहले इंस्पेक्टर रैंक तक के कर्मियों को राशि दी जाती है, अब इसमें एसपी और DSP को भी जोड़ा गया है। उन्होंने आगे बताया कि कर्मियों को ब्याज रहित लोन देने का भी प्रावधान किया गया है। तीन लाख रुपए तक ब्याज रहित लोन कर्मियों को सहायता के तौर पर विकट परिस्थितियों में दिया जा रहा है। वो लोग इसका लाभ ले सकते हैं। ये राशि किस्त के तौर पर जमा करना होगा, ब्याज नहीं देना पड़ता। कड़क सिंह में इंटीमेट सीन करने पर बोले Pankaj Tripathi. इन दिनों Bihar के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेताओं में से एक Pankaj Tripathi की फिल्म कड़क सिंह के इंटीमेट सीन काफी चर्चा का विषय बना हुआ है। ऐसे में हाल ही में जब Pankaj Tripathi से बॉलीवुड हंगामा के इंटरव्यू में उनसे सीन को लेकर सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मुझे इंटीमेट सीन करने में कोई आपत्ति नहीं है। मैं हमेशा किसी भी इंटीमेट सीन के पीछे निर्देशक की मंशा के बारे में विचार करता हूँ। अगर डायरेक्टर का गोल दर्शकों के बीच सनसनी पैदा करना है और अगर ऐसी स्थिति है तो मेरे लिए ऐसे सीन करना मुश्किल हो जाता है।
फिल्म में मेरा सीन बिल्कुल अलग और अनोखा है। मेरा कैरेक्टर बिल्कुल कविता जैसा है। हमारे निर्देशक ने इसे कलात्मक रूप से फिल्माया है। हम लोगों को रितेश शाह ने शूट के ठीक आधे घंटे पहले ही डायलॉग की स्क्रिप्ट दी थी और हमने इसे खूब एंजॉय किया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Pankaj Tripathi की फिल्म 8 दिसंबर 2023 को ओटीटी प्लेटफॉर्म जी फाइव पर स्ट्रीम हो चुकी है। Bihar में फिलहाल ठंड से घबराने की जरूरत नहीं। मौसम विभाग के मुताबिक दिसंबर का पहला पखवाड़ा समाप्ति की ओर है और पूरे प्रदेश में सर्दियां आ चुकी है। सुबह और रात ठंडी होने के बावजूद भी कड़ाके की ठंड नहीं महसूस हो रही। इसके बाद सबसे बड़ा कारण है कि धूप और गर्म दिन। मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक शैलेंद्र कुमार ने बताया कि एक तो स्थानों का न्यूनतम तापमान सूर्योदय के पास पहुंच जाता है, लेकिन कुछ देर बाद सूर्य के उग जाने से तापमान बढ़ने लगता है। पूरे प्रदेश के क्षेत्रों में दिन अभी भी गर्म और लाभदायक है। मौसम विज्ञानी शैलेंद्र कुमार बताते हैं कि असली मायने में सर्दी तब लगती है जब दिन का भी तापमान गिर जाता है। जब तक लगातार घना कोहरा नहीं छाया रहेगा और दिन के तापमान में गिरावट नहीं होगी, लेकिन अभी इस तरह की परिस्थिति होने की कोई संभावना नहीं है। मौसम विज्ञान केंद्र से प्राप्त जानकारी के मुताबिक अगले चार दिनों के दौरान सुबह के समय राज्य के अधिकांश भागों के एक या दो स्थानों में हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा छाए रहने का पूर्वानुमान है। दिन और रात के तापमान में मामूली गिरावट हो सकती है, लेकिन उल्लेखनीय परिवर्तन की कोई संभावना नहीं है। Bihar के अधिकांश जिलों के वायुमंडल में निचले स्तर पर मंद गति की उत्तरी पश्चिमी हवा, हल्के से मध्यम कोहरा और साफ आसमान के बीच धूप मिलने की संभावना है। आधार कार्ड बनवाने के नियमों में हुआ बदलाव। आधार कार्ड आज के समय में हमारे लिए एक ऐसा डॉक्यूमेंट बन गया है जिसके बिना हमारे कई काम पूरे नहीं हो सकते। ऐसे में अब यह आधार कार्ड सभी के पास होना बेहद जरूरी है। वहीं बता दें कि अब सरकार की ओर से आधार कार्ड बनवाने के नियम में एक और बड़ा बदलाव कर दिया गया है, जिसका जानना सभी के लिए जरूरी है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो आधार के लिए पात्र व्यक्ति के उंगलियों के निशान उपलब्ध नहीं होने पर उस व्यक्ति का आइरिस स्कैन का उपयोग करके नामांकन किया जा सकता है। बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार यह बयान इलेक्ट्रॉनिक्स और IT राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर द्वारा केरल में एक महिला जोसीमोल पी जोस के नामांकन को सुनिश्चित करने के लिए आया है। वहीं इस बदलाव से अब लाखों लोगों को फायदा मिलेगा। सरकारी नौकरी पाने के लिए एक और फर्जीवाड़ा आया सामने। Bihar के बक्सर से एक फर्जीवाड़ा का मामला सामने आया है, जिसके अंतर्गत एक महिला के द्वारा दूसरी महिला के सर्टिफिकेट पर जो सिवान में दरोगा है उस पर शिक्षिका की नौकरी कर रही है। दरअसल वह दारोगा महिला प्रियंका दारोगा बनने से पहले वर्ष 2021 में शिक्षिका थी और शिक्षा विभाग से उन्होंने अपना प्रमाण पत्र वापस नहीं लिया था। ऐसे में जब वह शिक्षा विभाग से अपना सर्टिफिकेट लेने पहुंची तो इस बात का खुलासा हुआ, जिसके बाद उन्होंने नगर थाने में उस फर्जी महिला के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाया है। वहीं फिलहाल पुलिस इस मामले की जांच में जुटी हुई है। इसके अलावा शिक्षा विभाग की ओर से भी इस मामले की जांच करने के लिए तीन सदस्यीय टीम बनाई गई है। इस पर थानाध्यक्ष मुकेश कुमार के द्वारा कहा गया कि दोषी पाए जाने पर आरोपित के विरुद्ध उचित कार्रवाई की जाएगी।
patna एयरपोर्ट ने जारी किया विंटर शेड्यूल। एयरपोर्ट अथॉरिटी की ओर से patna एयरपोर्ट पर विंटर शेड्यूल जारी कर दिया गया है और साथ ही छह जोड़ी विमान को भी रद्द कर दिया गया है, जिसमें इंडिगो की patna से सुबह आठ बीस बजे कोलकाता जाने वाली, साढ़े आठ बजे दिल्ली जाने वाली, नौ पैंतालीस बजे कोलकाता जाने वाली, नौ पैंतालीस बजे भुवनेश्वर जाने वाली, दोपहर एक पैंतालीस बजे चंडीगढ़ जाने वाली और फ्लाईबिग की रात नौ बजे गुवाहाटी जाने वाली विमान शामिल है। बता दें कि जारी किए गए विंटर शेड्यूल के अनुसार विमान का परिचालन सुबह नौ पचपन के बाद होगा और रात में आठ पैंतालीस तक जारी रहेगा। मालूम हो कि फिलहाल जो विंटर शेड्यूल जारी किया गया है वह इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक प्रभावी रहेगा। एयरपोर्ट के निदेशक अंचल प्रकाश के मुताबिक patna एयरपोर्ट पर सुबह और रात के समय कुहासे या धुंध की वजह से विजिबिलिटी कम हो जा रही है। इस वजह से फ्लाइट की लैंडिंग और टेक ऑफ में काफी दिक्कत देखने को मिल रही है। सीएम नीतीश ने नवादा में हर घर गंगा जल योजना का किया लोकार्पण। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा नवादा में हर घर गंगा जल योजना का लोकार्पण किया गया। ऐसे में अब नवादा के सत्रह वार्डों के तेरह हजार नौ सौ पैंसठ घरों में शुद्ध गंगा जल की पेयजल के रूप में आपूर्ति होगी। बता दें कि इसको लेकर Bihar सरकार में जल संसाधन मंत्री संजय झा के द्वारा कहा गया कि खुद मुख्यमंत्री के द्वारा सत्ताईस नवंबर दो हजार बाईस को राजगीर और अट्ठाईस नवंबर दो हजार बाईस को गया एवं बोधगया में इसका लोकार्पण किया गया था। पहले चरण के लोकार्पण के दौरान उन्होंने वर्ष दो हजार तेईस के अंत तक नवादा में भी घरेलू उपयोग के लिए गंगा जल आपूर्ति शुरू करने के आदेश दिए थे, जिसे जल संसाधन विभाग के द्वारा ससमय पूरा कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि 600 से 300 एमएम व्यास वाली 13 किलोमीटर लंबी स्टील पाइपलाइन के माध्यम से नवादा शहर में जलापूर्ति की जाएगी। वर्तमान में नवादा शहर में बुडको द्वारा चार पानी टंकी निर्मित है, जिसके माध्यम से शहर के घरों में गंगा जल आपूर्ति सुनिश्चित की जाएगी। मालूम हो कि इस योजना के तहत हर दिन एक सौ पैंतीस लीटर शुद्ध गंगा जल की आपूर्ति का लक्ष्य है। तेजस्वी यादव आए सामने, सरकारी कार्यक्रमों से दूरी बनाने पर उठ रहे थे सवाल। पिछले कुछ दिनों से सभी सरकारी कार्यक्रमों से दूरी बनाए रखे Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव बीते दिन मीडिया के सामने आए। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए दो दिवसीय इन्वेस्टर्स मीट को लेकर कहा कि वह ऐतिहासिक काम है, जिसमें लगभग पचास हजार करोड़ रुपए का एमओयू साइन हुआ है। उन्होंने कहा कि इसके लिए मुख्यमंत्री समेत विभाग के तमाम अधिकारियों को धन्यवाद। सरकार का प्रयास था कि Bihar में अधिक से अधिक निवेश लाए जाए। वहीं अब आने वाले दिनों में Bihar सरकार के द्वारा आईटी और टूरिज्म पॉलिसी पर भी निवेशक लाए जाएंगे। Bihar के लोगों को Bihar में ही रोजगार मिलेगा तो उससे रेवेन्यू भी सर्कुलेट होगा, जिसका फायदा सभी को मिलेगा। मालूम हो कि तेजस्वी यादव के किसी भी सरकारी कार्यक्रम में शामिल न होने की वजह से राजनीतिक गलियारों में चर्चा का माहौल बन गया था।
तारकिशोर प्रसाद की सीएम नीतीश को सलाह। जेडीयू की बनारस में होने वाली रैली रद्द होने के बाद बीजेपी पर लगाए जा रहे आरोपों को लेकर Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को सलाह दी गई है। उन्होंने कहा कि जो दल अपने बूते सरकार नहीं बना पाई वह बीजेपी पर आरोप लगा रही है। उन्होंने कहा कि हाल के दिनों में इंडी अलायंस की जो स्थिति है वह सबको पता है। किस प्रकार की रैली करना चाह रहे थे, किस प्रकार मैदान नहीं मिला, इसके लिए बीजेपी दोषी हो गई। यह आरोप बेबुनियाद है। ऐसे में बेहतर यह है कि Bihar की जनता के द्वारा नीतीश कुमार को जिम्मेदारी दी गई है, वह उसे ही सही ढंग से निभाएं। बीजेपी का एक मजबूत और कद्दावर नेतृत्व है। ये कभी अडानी का नाम लेंगे और कभी बनारस की चर्चा करेंगे, इससे बीजेपी को कोई फर्क नहीं पड़ता। भारत के लोगों को भी फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वे जानते हैं कि भारत किसके हाथों में मजबूत होगा। दीप्ति शर्मा ऐसा करने वाली बनी दूसरी भारतीय प्लेयर। डीवाई पाटिल के मैदान पर खेले जा रहे एकमात्र टेस्ट मैच में दीप्ति शर्मा के द्वारा इंग्लैंड की बैटर पर कहर बरपाते हुए 5.3 ओवर के स्पेल में महज सात रन खर्च किए और पांच इंग्लिश बैटर्स को पवेलियन की राह दिखाई। वहीं इससे पहले बल्लेबाजी में दीप्ति शर्मा के द्वारा 113 गेंदों पर सड़सठ रन की दमदार पारी खेली गई। इसी के साथ अब दीप्ति शर्मा टेस्ट क्रिकेट में एक ही पारी में अर्धशतक जमाने के साथ साथ पांच विकेट लेने वाली दूसरी भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई है। मालूम हो कि दीप्ति शर्मा के द्वारा इंग्लैंड के खिलाफ क्रिकेट के सबसे लंबे फॉर्मेट में दूसरा बेस्ट स्पेल फेंका गया है। दीप्ति के अलावा गेंदबाजी में भारत की तरफ से स्नेह राणा ने भी दो विकेट अपने नाम किए, जबकि रेणुका सिंह और पूजा की झोली में एक एक विकेट आया। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। कलकत्ता विद्युत आपूर्ति निगम ने उन्नीस सौ उनतीस में हुगली नदी के भीतर नहर की खुदाई आरंभ की। हैदराबाद में सालार जंग संग्रहालय की उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापना की गई। भारत और पाकिस्तान के बीच उन्नीस सौ इकहत्तर में संघर्ष विराम पर सहमति के बाद बांग्लादेश पाकिस्तान से पृथक होकर स्वतंत्र राष्ट्र बना। तमिलनाडु के कलपक्कम में उन्नीस सौ पचासी में पहले फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर की स्थापना हुई। नई दिल्ली में उन्नीस सौ तिरानवे में सभी के लिए शिक्षा सम्मेलन प्रारंभ हुआ। केंद्रीय विश्वविद्यालयों के शिक्षकों के वेतन पुनरीक्षण को दो हज़ार आठ में गठित चड्डा समिति की संस्तुतियों को केंद्र सरकार ने मंजूर किया। भारत के सर्वश्रेष्ठ मुक्केबाजों में से एक हवा सिंह का जन्म उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ। परमवीर चक्र सम्मानित भारतीय सैनिक सेकेंड लेफ्टिनेंट अरुण खेत्रपाल का निधन उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ। प्रसिद्ध भारतीय महिला कव्वाल शकीला बानो का निधन दो हज़ार दो में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे बिजली बिल को अपडेट करने के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे बिजली बिल को अपडेट के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक फर्जी पत्र में दावा किया गया है कि उपभोक्ताओं को कनेक्शन कटने से बचने के लिए दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क करके अपने बिजली बिल को अपडेट करने की आवश्यकता है। पीआईबी ने अभी ट्वीट में आगे लिखा है कि मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने यह पत्र जारी नहीं किया है। अपनी व्यक्तिगत और वित्तीय जानकारी साझा करते समय सावधान रहें।
इंस्टाग्राम में आया नया फीचर, यहाँ मिलेगा यह ऑप्शन। सोशल मीडिया के दिग्गज कंपनी इंस्टाग्राम समय समय पर नए फीचर्स ऐप में लाते रहती है। पिछले साल कंपनी ने नोट्स का ऑप्शन इसमें जोड़ा था, जो लोगों को एक तरह से स्टेटस अपडेट देता है कि उनके फॉलोवर्स क्या कर रहे हैं। जैसे आप इंस्टाग्राम में नोट में कोई गाना डालकर अपने फॉलोवर्स को ये बता सकते हैं कि आप क्या सुन रहे हैं। अगर आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो ये भी आप यहाँ बता सकते हैं। इस बीच कंपनी ने नोट्स में एक नया ऑप्शन जोड़ा है जो आपको वीडियो शेयर करने की अनुमति देगा। इसके लिए कंपनी ने एक कैमरा ऑप्शन इसमें जोड़ा है। नए फीचर के तहत आप केवल दो सेकंड की वीडियो रिकॉर्ड कर अपने फॉलोवर्स के साथ शेयर कर सकते हैं। इस वीडियो पर आपके फॉलोवर्स इमोजी और टेक्स्ट के जरिए रिएक्ट कर सकते हैं। ध्यान दें कि आप केवल सेल्फी मोड में रिकॉर्ड की गई वीडियो को ही दोस्तों के साथ शेयर कर पाएंगे। आप गैलरी से भी कोई वीडियो या बैक कैमरे से इसमें कुछ भी अपलोड नहीं कर पाएंगे। वीडियो स्टेटस सेट करने के लिए आपको अपने प्रोफाइल फोटो पर दिख रहे प्लस आइकन पर क्लिक करना होगा। फिर एक कैमरा का ऑप्शन बना आएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आप शॉर्ट वीडियो दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। हफ्ते के आखिरी दिन ऑल टाइम हाई पर बंद हुआ बाजार। बीते दिन यानी कि कारोबारी सप्ताह के आखिरी दिन सेंसेक्स और निफ्टी दोनों तेजी के साथ बंद हुआ। बता दें कारोबार के अंत में बीएसई सेंसेक्स नौ सौ उनहत्तर दशमलव पाँच पाँच अंक या एक दशमलव तीन सात प्रतिशत उछलकर इकहत्तर हजार चार सौ तिरासी दशमलव सात पाँच अंक पर बंद हुआ। वहीं एनएसई का 50 शेयरों वाला इंडेक्स निफ्टी दो सौ तिहत्तर दशमलव नौ पाँच अंक या एक दशमलव दो नौ प्रतिशत फिसलकर इक्कीस हजार चार सौ छप्पन दशमलव छह पाँच के स्तर पर बंद हुआ। मालूम हो कि बीते दिन जो टॉप पांच शेयर बढ़त के साथ बंद हुए उनमें HCL Tech, Tata Consultancy Services, Infosys, Bhartiya State Bank और टेक महिंद्रा के शेयर शामिल हैं। वहीं जो टॉप पांच शेयर गिरावट के साथ बंद हुए उनमें Nestle India, Titan, JSW Steel, Maruti Suzuki और आईटीसी के शेयर शामिल रहे। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दारोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में बैंक ऑफ इंडिया ने महिलाओं के लिए क्या लॉन्च किया है? Option A saving account, option B वृद्धा बचत खाता, ऑप्शन सी नारी उत्थान बचत खाता, ऑप्शन डी नारी शक्ति बचत खाता। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी नारी शक्ति बचत खाता। अगला सवाल, हाल ही में किस प्रख्यात लेखिका को उनके संस्मरण यादें यादें और यादें के लिए तैंतीसवें व्यास सम्मान 2023 से सम्मानित किया जाएगा? Option A Pushpa Bharti, option B Ankita Jain, option C Nasira Sharma, option D Mridula Garg. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पुष्पा भारती। अगला सवाल, Bihar के कितने जिले नेपाल की सीमा से लगते हैं? ऑप्शन ए छह, ऑप्शन बी सात, ऑप्शन सी आठ, ऑप्शन डी नौ।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सात। अगला सवाल, Bihar का शोक किस नदी को कहा जाता है? Option A Gandak, option B Damodar, option C Kosi, option D Gomti. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी कोसी। अगला सवाल, Bihar की साधारण जलवायु है? ऑप्शन ए गर्म और आर्द्र, ऑप्शन बी शीत और आर्द्र, ऑप्शन सी मानसूनी, ऑप्शन डी गर्म और शुष्क। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मानसूनी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, मोहम्मद इरफान, गोनर शर्मा, हिना सिद्दीकी, रवि रंजन कुशवाहा, विकास दास, रंजीत मिश्रा, विवेक मिश्रा, अनवर करीम खान, अतीक खान, उदय कुमार पासवान, राजीव कुमार, बाबूलाल मरांडी, प्रहलाद कुमार, कुमार कौशल सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार साउथ अफ्रीका और भारत के बीच खेले गए तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में किस भारतीय खिलाड़ी का प्रदर्शन सबसे अच्छा रहा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए लिखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।